वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फ़ते सिख तरम बेचे कई साल लंतों इवी बाद इसे तरह ही खड़ा है के सिख अमनतारी सिख और गुरु सिख की मीट और मास खा सक देहन कि गुरु गोबे सिंग महराजी ने सिखा नो अलाव कीता है कि ओं मास खा सकते हान यूँकि अमर्त के तो शकाया जानता है उदो भी एक अलके ही जान्दी है कि सिंग चटका खा सकते हान पर हलाल नहीं खाना, कुठा मास नहीं खाना जिस्तों बाद सिखाने बेच आपनिया अपनिया तरावारू लेके बकरे बकरे बिचार हान कुरी सिख केंदे हान के सिंग माज खा सकते हान जीमिके नहांग सिंग चटका खान दे हान बकरे बटदे हान कुछ रहत मर्यादा बाड़ सिखा नुमास नहीं खाना चाहिए दा गुरु गोवसें महराज ने सिखा नुमास खानते रोक लगाई है पर हले तंग अनेका ही तारमिक गुरु सांत हुई हन पर उना ने किसे ने भी आज तक एक गन लुग क्लारिफाई नहीं किता कि की साच है कि गुरु गोवसेंग जी दे एकी बचन हान हजूर साहब दे बिच जी थे गुरु गोवसें महराज जी दा अंगीठा है वो थे बकरे बड़ के क्यों शाष्ट्रा नुम उना दा खून लगाया जान दा है इना सारे सवालाने जिवावता नुम आजे इस वीडियो बेच बिल जानगे इसलही साच डिनार वीडियो दे आंसा के रूर बढ़ी रहना गाल शुरू कर दे हाँ जातो गुरु गोवसें महराज जी ने सिखा नो क्यों किया के मीट खा लो उन्हांक सिंग एक एंदिहान के तसें पाश्शा महराज ने सिखा नो मीट खान लई किया है कोई रोक नहीं लगाई ता उस ता कारण की है इसनो पहला समझ लना चाहिता है एक आल है उदों दे जदों गुरु गोवसें महराज साथ सो सिखा ने नाड शूटे सहब जा दे और बड़े सहब जा दे और मातावा ने नाड माता गुच्री कोर जी दे नाड रांदपुर सहब जी दे अंदर आतमी ने पुखे पाने बिना कुछ खादे बेठे रहे सान जदों मुगल फोज ने लगबाग 10 लाख दी मुगल फोज ने गुरु गोवसें महराज दे किले दे आले दवारे केरा पाया होया सी किले दे अंदर लगबाग 700 सिख दे करीब बंदे सान गुर्मुक सान मातामा सान जेसे कारण शेमी न्यादे बेच गुरु कारदा लंगर दाना पानी खत्म हो गया जेस नो बाद सिंगा ने उत्थों द्रक्तां दे पत्ते तोड़के ओ भी खा के गुजारा कीता सी जेस तो बहुत सारे सिख जिना नो वही चाड़ी मुक्तिया जान दे हा गुरु गोव सिंग महारा नो इससे लिए बदाबा देगे सान केयों की उनना तो एक पोख बरदास्ट नहीं हो पाई सी हाला के इस बिदाबा देन बाड़े ता बहुत सारे सिख सान पर पंजा प्यारां पालो जदों गुरु गोव सिंग जी दे सिखा नो उननने एक क्या किया कि आज दा दोर गुरु गोव सिंग महारा जी ते ओख खा दोर है और इस ओखे समेदे बेचे तुसी गुरु गोव गुरु गोबसे महराज नो शड़ जाओगे ता इस तो माड़ी कड़ी और माड़ा समातो हड़े दे भी आवेगा ज़तो गुरु गुरु गोबसे महराज ता हड़ी अकाल पुरु भीवा नहीं पढ़ेगा। पहला ए लिखो के तुसी साड़े सिख नहीं और महत हड़ा गुरु नहीं क्योंके कल दुनिया मेनो ए ना कवे गुरु गोबसे ने अपने सिखा दी बाह नहीं फड़ी। ज़स्तों बाद ओ सिख ए बिदावा लेके गुरु गोबसे महराज नो उस नगरी तों चड़े गए चे रहे गए सानकुर सिख में ऐसी सब जान दे ही हा के मुगला ने अपने पीरां दी सौंखा दी और पहाडी राजा ने गाउं दी सौंखा दी आटे दे गाउं बना के उल दी मादा गुजरी जी दे सामने सौंखा दी कल गी तर पिता स्वासदा नी पंत के वाली शाओ शेंशा गुरु गोबस में महराज जो कदे भी नंदपूर सहिव नगरी शटन दे हाक दे बेचने इसान उना नो सिखा दे और मादा गुजरी जी दे जोर पॉंड दे नंदपूर सहिव जी नगरी शटन दी इस तो बाला ही जान दे हो के मुगल फोज महराज जी दे पिछे लग गई और सरहांद दे महराज जी दा पर वार बिच्छट गया शोड़े सहव जादे सरहांदवाल चले गए और बड़े सहव जादे गुरु गोबस नी महराज जी दे ना चले गए चमकोर शहव जी दी जंग होई बड़े सहव जादे चमकोर शह विर्शी दिया पा गए और फिर पंच प्यारे ने गुरु गोबस महराज जी नो उत्हों भी जान दे लई बेंती किती ता पंचा प्यारे निकाल मानके कल गितार पिता चमकोर शहव जी दी गड़ी भी शट गए ताड़ी मारके चमकोर सहम जी दी गली शट के महराज नंगे पैरी तुर्दे हुए रास्ते विच आ रहा है हन और पिछे गुरुगोव सिंग जी दे बुछ सिख भी आ रहा है सान जिना विचों पंजा प्यारें विचों दू प्यारें सान पाई दया सिंग जी और चमकोर सहब जी नगरी शटी सी उतना कुछ भी नहीं खादा सी और फिर चमकोर सहब जी जंग भी किती और फिर एस सेंग नंगे पैरी सरीर दे उपर कई तरह दे फाट दे और सटा दे निशान सान गुरुगोव सिंग महराज नो लबदे लबदे मार्शी बाड़ जंगना जदो एस सेंग मार्शी बाड़ जंगना विच गुरुगोव सिंग जी महराज नो मिल दे हैं ते एतियास एह कहनदा है कि ओधे गुरुगोव सिंग जी मिल के महराज नो फरियाद कर दे हैं कल गी तर पिता गुरुगोव सिंग महराज नो केंदे हैं के महराज बहुत सम्मेतों ऐसी पुखे पाने इमें ही लड़ रही हैं उन साथा स्रीर भी जिवाब दिन्दा जा रहा है इन ऐसी इते माशी बाड़ जंगना विच उस समें ओ जंगल बहुत पारी सी जो जानबर ह उनना शिकार करके खा सकते हां ते अतियासे केंदा है के महराज ने उस कड़ी दे बेच सिंगा नो एक या सी के तुसी शिकार करके खा लगो पर गुरुगोव सिंग महराजी पूणा हरी सन अर्थात के उननो पुख प्यास ती अवस्ता तो उच्ची उठी होई नहीं कर दी सी के फिर सिंगा ने उस माश्री वादे जंगा दे बेच शिकार करके उते मीट बनाके अर्थाद के पून के ही उस मासनु ख़दा सी एक गल एश वश्ट हो जांदी है के प्रुगोव सिंग महराज ने कदे भी यह नहीं किया कि साठा खा सा सिक मीट खावे पर मीट खान देना जा आंडा खान देना ठीक हुंदा है का गुरुगोव सिंग महराज जी दा एक कहना है कि उस समय लोड़नों मुख रख दे हुए ऐसी उस समय लई मीट खा सकते हां क्योंकि उस समय श्रीर्द जरूरत है कि दूजी का लिए है जिस जानबर दा तुसी मीट बनो दे हो उसनों मार दे हो तांके उस दे लई एक जब जी साव जा एक सुखनी साव जी दा पार्ट करना बहुत जिरूरी है तांके उस वरे होई जीवनों उस पार्ट दी अर्दास करके उस दा फाड उसनों लगाया जा सके तांके उस दा अगां दा जीवन जेड़ा है और जुना तो पटकता बढ़ सके तो हाड़े उपर जो उस बे जुवान नो मारन दा पाप लगेगा ओ भी बहुत हालता कट जावेगा इस तरह दी अवस्ता दे वेच मीट खाया जा सकता है उमें गुरुगोप सिंग जी ने बर्जित कीता है मीट खाना इसे तरह दी दूज फिर शास्त्र अनो लुगाया जानदा है इते एक अल्икс derive कारणवारी है कि शास्त्र जो हनो खून मंग दे हन जो चंडी है ऑगोः कों दि प्यासी है अगर चंडी नो खून ना परढाया गया अगर शास्त्र नो खून ना लगाया गया ता एह मन्या जानदा है कि oning फिर इ लाईयां चगडे मारो मारी शुरू हो जांदी है। इसे लिए ही चंडी दा जो पाट कर देहन जो हिंदूआं बेज देखिया गया है कि ओ चंडी दा पाट कर तो बाद बली भी देहन। पर सिखा दे बेज अजया नहीं है कोई बली देर दी लोड नहीं हुंदी पर शाष्टर हमेशा ही खून दे प्यासे हुंदी आन इसे लिए उना नो खून देके उना दा शिंगार कीता जांदा है। पर सवाल इउत्धा है कि बेज वाना दा खून देना की सही गल है कि सिख करम दे अनकूल है इस दा सवाल हमेशा जहा ही सवाल बन्या ही रवेगा क्योंकि इस दे उपर अपने आपने कई तरह दे तरक हर ब्यक्ति पेश करदा है पर गुरु गोब सिंग जी ने जो कुठा मास या सिखा नू हलाल खाना मना कीता है चटका सिखा सकते हन ओ वी उदों ज सरीर बेच तो प्रॉलम की खोबेगी पर अज दे लोक जो मीट खाना चौंदे हन ओ अपनिया तार नमा बना के शर्याम केंदे हन के गुरु गोब सिंग माराज ने ता मना ही नहीं कीता मास कान तो इसलाई हर ब्यक्ति अपने अपने लोड़ दे अनसार अपने अपने अप मास खाईये और देल उना दा खुद ही करदा रेंदा है कि ओ मास खाने इसलाई कल की तर पिता जी ने कदे भी मास खान नू नहीं क्या पर ए स्वाल अजे उना दी पकड़ बेच फिर भी नहीं आवेगा जो मास खाना चौंदे हन और जो मास नू अपना जीवन बना चुके हन इससे तरह दी होड़ वीडियो लेकि आप जीदे सन्मु खाजर हमागे फते दी साजवाव वाहे गुरुजी का कलसा वाहे गुरुजी की फते